आप देख रहे हैं दखल न्यूज माराश्ट और हरियाना में प्रत्याश्यों का प्थांके एबियम में क्याद गुरुबार को आएंगे तदिश इंदोर की गोल्डन गेज होचल में लगी आग ताश के पत्ते की तरहा चराब होचल लोगों को रेस्क्यू कर बचाए गया दंतेवाडा में रंग लाई पूर्व नकसली की मुहीम अठाइस नकसलवार्दियों ने किया आपनों समर पड़ और सामने आए अस्पताल प्रबंदन की लापरवाही समय पर इलाज ना मिलने से मरीश की वाथ नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दाखल न्यूस खबरें विस्तार से महराश्टर और हर्याना में आज सभी प्रत्याशियों की किस्मत इवियम में कैद हो गई है हर्याना की 90 सीटों और महराश्टर में 288 विधासवा सीटों के लिए मतदान हुआ महराश्टर में देवेंद्र पर्णवेस तो हर्याना में मुख्रमंत्री खटर की किस्मत दाउं पर है मुंबई में सुभा से ही सितारे मतदान करने पहुँचे है सुबह साथ बजे से ही मतदान केंद्रों पर वोल्टरों के पहुंचने का सिलसला शुरू हो गया था लोगतंत्र के इस महा कुम्ब में आहूती देने के लिए सेलेब्रिटीज भी वोल्टिंग बूतों पर पहुंचने लगे देश की आर्थिक राजधानी मुंबई की हाई प्रोफाइल सीटों पर इस बार वोल्टरों का क्या रुक रहेगा इस पर सब की नजर है क्रिकेटा सचिन तैंदुलकर ने अपनी पतनी अंजली और बेटे अरजुन के साथ बांदरा के पोलिंग बूत पर मतदान किया बॉलिवल्ट सिंगर कैलाश खेर भी मतदान करने पहुँचे इस दोरान खेर एक अलग ही अंदाज में नजर आई बॉलिवल्ट अभी ने इतनी मादर दीक्षित ने भी बांदरा वैस्ट मतदान केंडर पर अपना वोल्ट डाला फिल्म अभी नेता अप रितेश देश्मुक अपनी पतनी जैनलियर डीसुदा के साथ लातूर स्थित पोलिंग बूत में मतदान करने पहुँचे उनके साथ भाई अमित देश्मुक और धीरज देश्मुक भी मौजूद थे अमित देश्मुक लातूर शहर और धीरज देश्मुक लातूर ग्रामीर स्थित से चुनावल रहे हैं फिल्म अभी नेतरी लारा दत्ता अपने पती और पूर्व टैनिस के लाडी महेश भूपिटी के साथ वोल्ट डालने पहुँचे उन्होंने बांदरा वैस्ट के पोलिंग बूद पर मतदान किया मशूर फिल्म अभी नेतर प्रेम चोकला और डारेक्टर एवं गीतकार गुलजा ने भी बांदरा वैस्ट पोलिंग स्टेशन पर अपने मतधिकार का प्रेयोग किया वहीं सालिब्लिटीज में सबसे पहले अपने जवाने की मशूर कलाकार वहीं शोभा खोटे अपना वोट डालने पहुची अपील करूँआ कि सब लोग आएं और भारी तादाद में वोटिंग हो हर आदमी जो है महाराष्टर का वो अपना मतदान करे और इस प्रोसेस में हिस्सा ले जाबुआ विधान सभा उप्चुनाव में मतदाताओं ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया सुभा से ही मतदान के दर पर भीड रही जाबुआ में कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता कांतिलाल भूरिया और बीजेपी के युवा नेता भानू भूरिया की प्रतिष्ठादाओं पर है कॉंग्रेस सरकार अपने पैर जमाने के लिए इस सीट को जीतना बहुत जरूरी समझती है जाबुआ चुनाव में बीजेपी और कॉंग्रेस की अपनी-अपनी जीत के दावे हैं यह चुनाव अगर कॉंग्रेस जीतती है तो यह कमलनात सरकार के अच्छे कामों पर एक मोहर का का म करेगा बीजेपी ने आस युवा भानू भूरिया को तो कॉंग्रेस ने बुजुर्ग ने तक कांतिलाल भूरिया को रवन में उता रहा है जाबुआ का मतदाता भी दो भूरियाओं के बीच फसा नजर आ रहा है लेकिन मतदान करने बड़ी संख्या में लोग निकले ये लोगतंत्र के लिए शुप संखे थे दो पहर एक बजे तक 48 प्रतीशत मतदान हुआ ग्रामिन छेत्रों में मतदाद की गती धीमी रही लेकिन शाम के वक्त लोगों ने तेजी से मतदान किया 356 केंद्रों पर शांती पूर्ण मतदान के इंतजाम किये गए थे जहां 2,47,000 से ज्यादा लोगों को मतदान करना था 15 मतदान केंद्रों पर चुनाव आयोग ने वेब कास्टिंग के माध्यम से नजर रखी है उपचुनाव में भाजपा प्रत्याशी भानु भूरिया ने ग्राम दोतल में सुबह मतदान किया वहीं कॉंग्रेस प्रत्याशी कांतिलाल भूरिया ने भी परिवार के साथ मतदान किया मैदान में पांच उम्मीदवार हैं जिसमें से कॉंग्रेस से कांटिलाल भूरिया, भाजपासे भानू भूरिया और तीन निसतलीे कल्यान सिंग डामोर, निलेश डामोर और रामिश्वर सिंगार सामिल हैं दोन प्रमुख दल भाजपा और कॉंग्रेस के दिगजों में चुनाव में पूरा जोल लगाया है। वहीं भाजपा से बागी होकर चुनाव लग रहे कल्यांट सिंग डामोर पर भी सभी की नजर है। जनता का फासला गुरुवार को पता चलेगा। गुरुवार को टेक्निक महाविद्याले में ही मतगर्णा होना है। एक मेरी कर्म भूमी जहावा रही है। वापस मुझे सोन्या जी ने कमनलाजी मुख्यमंत्री ने वापस मुख्यमंत्री बना के यह खड़ा किया तो जहावा जिंता मुझे आशिरा देगी। और चार साल में विकास की म विकास के मुद्दों पे हमने पहले विकास किया अब भी विकास करेंगे। यह हमारे में प्रतिबद्दता है और वचन जो हम केते हैं चाहे वचन पत्र में जो भी किया था मुख्यमंत्री ने किया है जो भी हम लोग वचन देरे हम करेंगे तो यह हमारी जो केतियों करते ह बाजबा जो किती नहीं करती है। होटल स्टाफ ने होटल में ठेरे लोगों को जैसे तैसे बाहर निकाला। कुछ लोगों के अंदर ही फसित रहने की खबर आई है। होटल में फसे लोगों को निकालने का काम शुरू किया। लोगों को बचाने में इन लोगों ने अपनी जान की बाजी लगा दी। एक व्यक्ति को रेस्क्यू करने का एक वीडियो वारल हो रहा है। जिसने सीडियो के सहारे एक बुजर्ग को आग से धदक्ती होटल से बाहर निकाला गया। होटल आग के शोलों में तब्दील हो गया था। काफी मशक्कत के बाद भी आग पर काबू नहीं पाया जा सका। होटल से लगी दूसरी इमारतों को भी खाली करवा लिया गया है। आग की लपटे होटल के नीचे से उपर तक फैल गई। आशंका जताई जा रही है कि आग शोट सरकिट की वजह से लगी है। बताय जा रहा है कि होटल का जादातार हिस्सा लकडी से बना हुआ था। इसकी वजह से आग पहुत तीजी से फैल गई। आग पर काबू पाने के लिए फाइब गेट की टीम लगातार लगी रही। नगर निगम के पानी के टैंकर भी मौके पर पहुँचते रहे और फाइब गेट की मदद करते रहे। घटना के बाद वहाँ आसपास भीड जमा हो गई थी। आग की वजह से पूरे छेतर में दुआ फैल गया था। उधर बिल्डिंग के पिछले हिस्से को फाइब गेट और नगर निकम की टीम ने तोड़ा और अंदर के हिस्से में पहुची। और फिर पीछे और होटल के आगे दोनों तरफ से आग बुझाने का प्रयाश शुरूर किया गया। घंटों की मशकत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। इस आग के कारण होटल के आसपास के भवनों को भी काफी नुकसान पहुचा है। जनसंपर्ग मंतरी पीसी शर्मा ने कहा कि किसानों के रिण माफ हो रहे हैं 100 यूनिट बिचली जलाने वालों के बिल 100 रुपय आने लगे हैं अब बीजेपी के पास कोई मुद्दा नहीं है कर्ज माफी की प्रक्रिया चल रही है बिजली बिल भी अब 100 रुपय आने लगे हैं किसानों को मुआफजे के लिए सर्वे कारे चल रहा है पीसी शर्मा ने कहा हनी ट्रैप में फसी महिलाव के खिलाफ कारवाई होगी सांसत प्रग्या के बयान पर मंतरी शर्मा ने कहा कि वो अब भी राश्ट पिता नहीं बोल पा रही है कल उन्होंने माहत्मा गांधी क और राश्ट पिता नहीं बोल पा रही है अब दीरे दीवे सब बुद्धी आएंगी तो सकता है कि राश्ट पिता ही बोलने लगए बीजेपी नेता पूर्व मंतरी नरुत्तम मिश्रा ने कहा कि कॉंग्रेस सरकार ने ग्रामिर और गरीब के साथ धोका किया है इसका खामियाजा उसे जाबुगा चुनाव में उठाना पड़ेगा जाबुगा का परिणाम बीजेपी के पक्ष में आएगा उसका प्रतिफल उसको जाबुगा उप चुनाव में देखने को मिलेगा नरुतम मिश्रा ने कहा कि जाबुगा चुनाव में भाजपा प्रत्याशी पूरी विधान सभाज छेत्र में हर जगहां गया है वह इमांदर और प्रतनेशिल है मिश्चित ही भाजपा की जीत आई थी लेकिन वास्तब में हमारे जो प्रत्यासी हैं बहुत यूध हैं मेहनत कश हैं और एक एक फलिया तक पहुचने वाला पहला प्रत्यासी है जिस तरह से कांग्रेस ने किसान को गरीब को धोका दिया है उसके कारण से जीत भाजपा की सुनिश्चित है आत्मसमर्पित इनामी नकसली राजू मिरकोम की अपील का असर कटी कल्यान इलाके में देखने को मिरा राजू की अपील पर चार इनामी सहित 28 नकसलियों ने आत्मसमर्पन किया नकसलियों ने मौजूद अधिकारी और ग्रामीरों से वायदा किया है कि वे अब मुखेधा परा में जुड़का जनहित और छेतर विकास के लिए काम करेंगे। से हांदा और सी एन एम कमांडर पोडियामी मगांगी पर एक एक लाक रुपे का इनाम था। मार्जूम, जंगंपार, बड़े गारम के लोग जिस तरफ रेंडर हो रहे हैं। कटे कलियान ठाना छेतर में पुलिस के लिए एक बड़ी सा फलता है। समर्पन करने वाले अन 24 जन मिलीशिया सदसे हैं। सभी ने राजू मिलकोम के समर्पन और उसकी बातों को सुनने के बाद शांती की जिल्दकी जीने के लिए पुलिस के समर्पन किया। समर्पन करने वाले इनावी नक्सियों को अधिकारियों ने 10-10 हजार रुपे के प्रोचसाहन राशी का चेक सौपा। इस दोरान SP डॉक्टर अभिशेक बलव, CEO जिला पंचाय, सचिदानन्द आलोक, CRPF के, DIG, D.N.L.A. मौजूद थे। समय बेका है, वेकिवाद जल्द हाजिर होंगे, आप देखते रहे हैं, दखल्योंस। आप देख रहे हैं, दखल्योंस। संगित की स्वड लहरियों से, सانस्क्रित एक ताने बाने था, चंबल के पीड़ों से, नकसलवादियों के गड़ था, जोपड़ी से महलों था, धेलों से मेलों था, पकदंडियों से सड़कों था, गाउ से शेहरों था, व्यापार से उद्नियों था, राजभीति से मीटी ता दखन न्यूज आप क्या था आप देख रहे हैं दखन न्यूज ब्रिक के बाद आपका स्वागत है एक चक्रवात ने पूरे 36 गड़ को भिगो कर रख दिया है बारिश खक्म होने के बाद भी इस बारिश और मौसम से धान की फसल पराफ़त के बादल मंड़ा रहे हैं उत्र प्रदेश की उपर बना चक्रवाती गेरा इतना प्रभावशाली है कि उसने पूरे 36 गड़ को उत्तर बतर कर दिया है प्रदेश का कोई भी जिला ऐसा नहीं है जहां पर मद्यम से भारी और हलकी बुन्दाबादी ना हुई हो शनिवार और अविवार को कई इलाकों में हुई भारी बारिश से धान का किसान परिशान है इस मौसम ने धान के खेतों पर संकत के बादल ला दिये हैं मौसम विवाग ने शनिवार को ही पूर्वा नुमान जारी कर दिया था कि शाम होते होते बादल चाहेंगे और बरसेंगे प्रदेश का मौसम बदलना शुरू हुआ और देखते ही देखते काले घहने बादलों ने डेरा जमा लिया उसके बाद बारिश ने 36 गड़ की धरती को भिगो दिया मौसम विवाग ये भी कह रहा है कि पूर्वी वहवा जब तक आती रहेंगी तब तक बारिश होती रहेंगी दमतरी से लेकर दोंगर गर तक फसल तेज हवा और मुसला धर बारिश के करन जमिन पर लेट गई बेमितर जिले में कमोबेश चे इस्तिती सोया बिन की फसल के साथ है बालो जिले के दली और राजरा में बारिश से तीन कच्चे मकान डह गए इदा दुर्ग और बिलाई में शाम को जमा जम बारिश के करन बाजार छेतरों के अलावा तमाम प्रमुक्ष चौराओं पर पानी भर गया इस बारिश से धान की सूख रहे फसल एक बार फिर खत्रे में आ गई है इस करन चत्तित गड़के किसान बहत परशान है किसानों को कहना है कि अगर बारिश का दौर ऐसा ही चला तो धान की फसल बरबाद हो जाएगी रीवा में आखिल भारतिय ब्रामन महासभा ने कॉंग्रेसी नेतावा शहर अध्यक्ष गुरमीच सिंग मंगू के खिलाव आकरोश व्यक्ति किया है ब्रामन महासभा ने कहा कि शहर अध्यक्ष लगाता है ब्रामन समाज का अपमान कर रहे हैं महासभा के संजे तिरपाथी ने कहा कि ब्रामनों का अपमान बरताष्ट नहीं किया जाएगा वे चाहें राजनेतिक गल्ग का पदरिकारी हो या फिर कोई और आम आद्वी गुर्मीद मंगू सरवजनिक रूप से माफी मांगे। बताय जा रहा है कि कॉंग्रेस पार्टी के एक कारिक्रम के दौरान उन्होंने जहां एक तरफ भ्राम्मर नेता का अपमान किया, वही मंदिर में कारवाई के नाम पर भ्राम्मर समाज के लोगों को परिशान किया जा रहा है, यही वज़ा है कि आज महासभा को आंदोलन का रास्ता तैयार करना पड़ा। शेहर अध्यक्ष के प्रती आक्रुष भरे स्लोगन लिखे हुए थे, रेली कमिशनर का रहले पहुची जहां संभाग आयुक्त को मुखमंतरी के नाप ग्यापन पत्र सौपा गया और उसमें कारवाई किये जाने की मांग की गई, ब्राम्मर महासभा के लोगों ने परिशान था और उससे मुक्ती पाने के लिए उसने उसका सास का बेरहनी से कटल कर दिया, मामला अशोका गार्डन ठाना छेतर का है, पोलिस ने आरूपी को गिरफतार कर लिया है, अशोका गार्डन इलाके में रात खाना खाने की बाद हुए विवाद में युवक्त में रह रही अपनी पार्टनर की धारधार हत्यार से हत्या कर दी, हत्या के बाद आरोपी सीधे महिला के भाई के गर पहुँचा और हत्या की जानकारी दी, गटना की बाद बैड्रूम में फर्श पर खून ही खून फैल गया था, मूल्ता एश्बाग के रहने वाली बैलेस वर कर हत्या कर दी हो फिरार हो गया मैला की खत्या के समयिगा और च साल का बेटे भी फिलाइट में था पुलिस ने बनाई कि आरूप शारुक नियम् शान की बेटी से شादी की थी शादा के बाद मेला की बेटी कि शारुक को सुलक्रब्सकन कि लिए सस renewal में रहने लगी थी और उसका पत्री शारुक अपनी पत्री की मा के साथ हमिभ धर के साथ में वर कराई से रह रह रहे थे कल रात्री में दोड़ाई वजे के करीब दोनों खाने के बाद किसी बाद को लेकर आपस में विबाद हुआ। विबाद की दोरान शारुक खान पती के द्वारा चाकुई से उसके गार्गन दवार करके प्रत्युगा। इदर महिला के पिता बदर का कहना है कि उसकी बेटी से ज़्यादा बात नहीं होती थी वह अपनी मरजी करती थी। दामाद वासास तीन चार साल से लगाता दिविद डिशन में रह रहे थी। मृतिका लगाता ये वक्त पर अपने ही साथ रहने का प्रेशर बना रही थी। इसको लेकर उनके बीच आए दिन जगले होती रहती थी। बताय जा रहा है कि मृतिका पर इससे पहले वी 2018 में देवयपार के तहत मामला दर जुआ था। चतरपूर में अस्पताल की लापरवाही से एक व्यक्ति की जान चली गई अस्पताल प्रवंधन ने मरीश को समय रहते अस्पताल में भरती नहीं किया और जब विधाय की सिफारिश से भरती किया गया तब तक मरीश की हालत बिगड़ गई थी और उसे बलड देने के उनके परिजन कॉंग्रेस विधायक आलोग चतरवेदी के पास पहुचे और उन्होंने अपते प्रतिनीधी को जिला अस्पताल जाकर पीड़ित को भरती कराने और उसको फ्री में बलड चढ़ाने के लिए अस्पताल में तैनार डॉक्टर को कहा मरीश को सिफारिश के बा परिजन सद्मे में आ गए जब इस बारे में सिफिल सर्जन को जानकारी लगी तो उन्होंने फूरे मामले के जांच के आदेश दिये हैं पेर टूटा था अट साल पहले तो उसकी रॉड पक तुके रॉड प्लली वी थी वह पक गई थी पहले भरती नहीं कर दो आते थे तो कि बलड बहुत कम था उसके सबीर में तो उन्होंने मुझसे बोला कि बलड के लिए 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 डॉक्तर ने तो मैंने का मेरे पास तो लोगा ने कुछ नहीं किया है वो लिनींद के अंजेर संभी आया है इसकी बाद लोड़ी देर ताल पड़ाया फिर इसकी बाद खतर ने के लिए लेकिन हमें लाज भरती ने करके लाज़ करके लोटा दी जाता रहा हूं तो अगर ऐसी सिती आती और कोई पर्चा मिलदा है किसने देखार क्यों लोटाया गया तो फिर उसकी पूरी जाएंट रिटेल जाच शर्वाई जाए मिलावट खोरों के खिलाब सरकार सक्त होने की बाद करती रहती है पर सक्ती कहीं नजर नहीं आती सिवनी के एक पैट्रोल पम से गाड़ियों में पानी मिला पैट्रोल डाला गया जब लोगों ने हंगामा किया तो पैट्रोल पम संचालक ने अपनी गलती मानी लोगों के हंगामे के बाद प्रिशाशन ने इस पैट्रोल पम को सील कर दिया तड़क पर दोड़ती गाड़ियां अचानक 20 तड़कों पर बंद होना शुरू हुई एक दो गाड़ियों से शुरूआ सिलसला 30-40 तक पहुँच गया मेकानिकों ने सभी गाड़ी वालों को बताया कि गाड़ी के पैटरल टेंक में पैटरल की जगह पानी डाला गया है रात में गाड़ीयां बंद होने से कई वहान सवार परिशान होकर उस पैटरल पंपर पहुचे जहां से पैटरल लिया था सबी वहानों को चेक करने पर पेट्रोल टेंक से पानी निकला लगनादौन के इस पेट्रोल पंप पर जम कर हंगामा हुआ शुरू में तो पंप संचालक अपनी गलती मानने को तयार नहीं था लेकिन जब उसने प्लीडोंसर को की संक्या बढ़ती देखी तो अपनी गलती को स्विकार कर लिया और सभी की गाड़ियां ठीक करवाने का आश्वा संदे कर मामने को रफ़ादफ़ा करने की कोशिश की पेट्रोल निकल के पानी गया है उसका उनको महाज़ा दे रेंगे लोगों के हंगामे के बाद प्रशासन की नीन खुली इस्ते ौहने पेट्रोल तो आधी रात को सील कर दिया गया तब रात को हंगामे के बीच कई बाइक संचालकों ने पेट्रोल लेने के बाद मौके पर ही बूतल में पेट्रोल भर कर दिखाया कि किस तरह से मिलावीटी पेट्रोल गढाकों को थमाए जा रहा था और बुक्ताओं का आक्रोश इतना था कि वे उग्र हो गए लोगों का कहना है यह सीधे टेंक में पैट्रोल डलवाने की कारण पता ही नीचल पाता कि पैट्रोल गैसा है पैट्रोल में पानी के में बिलावत बतब देख रहे हैं जो कि इसे तो लुक्ताओं इसे तुम्हें की किताब मुल्या नुगत मीडिया संभावना और चुनोती का लोकारपण अभिनेता आशुतोष राणा ने किया इस मौके पर आशुतोष राणा ने कहा लेखक और अभिनेता एक जैसे होते हैं कुछ लोगों के लिए जो मुल्य होता है कुछ के लिए वो बे मुल्य होता है हमें अपने अंदर के मूल्यों को शोधन करते हुए चलना चाहिए हमें अच्छे और बुरे इसमें से सही का चुनाव करना चाहिए मूल्यानुगत मीडिया संभावना और चुनोतिया किताब का लोकारपण अभिनेता अशुतोश रणा ने बोपाल में किया इस मौके पर किताब के लेखाक प्रोफेसर कमल दिक्षित और अन्यातिती मौजूद थे अब निता अशुतोश रणा ने कहा कि मूल्य बड़ी चीज है जिन चीजों का हमें चुनाव करना है तो उसके लिए अपने विवे का सही इस्तिमाल करना होता है प्रोफेसर कमल दिक्षित जी के द्वारा जो लिखी गई किताब है मुझे लगता है कि किसी भी मीडिया गर्म के लिए ये बहुत आवश्चक है क्योंकि हर विधा के या हर शेत्र के अपने अपने मूल्य होता है और उन मूल्यों का पालन करना किसी भी व्यवसाइक्ता के लिए परमावश्चक बता है इस मौकी पर प्रॉफेसर कमल दिखिट ने कहा कि 1970 के आसपास बहशाई पत्रकारता ने लंबी छलांग लगाई तब पत्रकारता में नए लोग आने लगे उन्हें लगने लगा कि पत्रकारता में भी अच्छा करियर बना जा सकता है उस दोर में एक बात प्रक्षित थी कि अगर किसी से दुश्मनी निकालनी है तो उसे अखवार निकालने की सला दे दें वो जिन्दगी पर कभी इसमें सफल नहीं हो पाएगा इस देश में सफलता का प्रयाद धन माना जाता है उस दोर में मूल्यों का विचलन हुआ है उसके समाज के सरोकार जो तोड़े कम करके बात्चीत है उसमें और वो अलग-अलग विश्यों के संबंद में जिसका आज भी मोचन हुआ है मूल्य अन्गत मीडिया एक मासिक जनरल है तो उसमें जितने संपादिकी छपे थे वो अभी चल रहा है तो वो उन संपादिकीयों का एक संकलन है इसमें जो उसकी पत्रकारता शोषित लोगों के लिए काम करने का मद्यम है मैंने सोचना शुरू किया कि पत्रकारता एक वेफसाय है तब तेरा वर्ष पहले मूल्य नुगत मीडिया घसा पर शुरू हुआ इस बुलिटिन में फिलहाल इतना ही आप देखते रहिए दखल न्यूस दखल आपके हक में कहीं जाएएगा मत क्योंकि अब आपको जरजर भुपाली सुनाएंगे भेरंट समाचार मैं आपको वेलकम कर रहा हूं मैं हूं जर जर भुपाली वकलन भाई बारिश के बाद यहने बीमारियों का दोड़ चल लिया है कासी जोका में सर्राटे कीच रहे हैं लोग बता रहे हूं और डॉक्टरों के यहां तो लाइनी लगी है उनको फुरसत नहीं है बिलकुल वह भी बतारे हैं बॉड़े बड़े बढ़े बुआ प्यात करके घूम रहे हैं उस मैं पर डहा कर रहा है और ये जहत्आ का सी जिब्साता मैं भी कल गया था शौपिंग करने और यह प्रेंट देना उसने कार्ड स्वेप किया मेरा तो बहुत है तो जिरो है आपकी एटियम में मैं यह कहता हुआ मैं घर जाके पता किया बच्चों ने ओनलाइन शौपिंग कर डाली बता हुआ यह खात्रा यह पाकिस्तान को दिया थी सीच फाय तोड़ने की आदर पड़ी है सुवए सुवए उन्होंने हमा यह तीन सेने को कुमा दिया बता रहे हूं वह जब मैं कहे रहा हूं इस समय एक बड़ नगाणिगम का बढ़ रहा होने जारी है कोला नगर निगअगा अलग बनेगा रहे हूं हर मुलया मैं बना तो आर मोले का माप्र अच्छा डव्लाइमेंट होगा मुंबई यती जगह है वहा नगर पालका है जथने सारे काम होते हैं वहां वैधर लिएक समसे भड़ाने के चक्र में आफ़ा ड़क के इन दोर में लत इन्वेस्टर मीट हुआ है और इस वार सरकार नहीं नाम बदल दिए मेगनिफिकेंट मदड़ीः ने में डीशो में ओधः खो आने ले较खें अर गार के बच्चों को नोग नी मिलने वाली है यह तैयर रहो यह खबर यह देख लो गांदी जी पर चर्चा के लिए पीम मोदी नहीं है फिल्म इस्टास को बिला है इसमें आमेर खाइन शारु खान बगएर यह पहुंची थे और गांदी जी का शुद्धान तो को मैं बत जाती फिल्मों में यह तो सब चल लिया है यह खबर यह देख लो रोई शर्मा कोई नहीं टेस्टीम में मौका मिला बहुत दिनों बाद मुखे शियर की तरह तूट पड़े जो दच्छड़ अप्रिका के बॉलरों पर ले कोट आई दिया कोट आई और पहले टेस्ट में 416ITY बाता रहा हूं इस यह तो मैं बता रही हो कि दीवाली के लिजने नमस्का बेंकुल आप देख रहे हैं तखल नियूट संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउ से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों ता राजडीती से कूटनीती ता दखल नियूज आप क्या था आप देख रहे हैं दखल नियूज झाल